नमस्कार साथियों, Nirmana classes Ayodhya में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग प्रोसीजरल एक्ट CPC का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे, अंतराभिवाची वाद, interpleader suit. एक विशेष प्रकार का वाद होता है, विशेष प्रकार का सूट होता है, विशेष प्रकार का दावा होता है। इसको जानना बहुत आसान है, लेकिन कई बार कंफ्यूजन रह जाते हैं ऊपरी तौर पर पढ़ने की वजह से। ठीक है, ये एक ऐसा वाद होता है जो वादी एवं प्रतिवादी के बीच नहीं होता है, क्योंकि सामान्य तौर पर सिविल वाद जो होता है वादी और प्रतिवादी के बीच होता है। यह वादी एवं प्रतिवादी के बीच न होकर प्रतिवादियों के बीच होता है। वादी तो वाद लाएगा, लेकिन वाद विवाद किसके बीच है? प्रतिवादियों के बीच वो वाद विवाद है, वादी से कोई वाद विवाद नहीं है। यानी कि दूसरे शब्दों में कहें, वादी प्रतिवादियों के प्रति, यानी कि कोई लायबिलिटी है उसे पूरा करना चाहता है। अब वो किसको पूरा करे, उधर दावेदार ज़्यादा हो गए तो न्यायालय से चाहता है कि इस मामले का आप निपटान कर दीजिए कि जो हमें भुगतान करना है, जो हमें अपनी जिम्मेदारी को निभाना है, वो निर्धारित हो सके कि मैं किसके प्रति जिम्मेदारी अपनी निभाऊं, ताकि कोई दूसरा मुझे वही कार्य करने के लिए पुनः बाध्य न कर सके। इसी से संबंधित होता है interpleader suit, यानी कि अंतराभिवाची वाद। ठीक है, सीधा हिसाब किताब है इतनी बात में। अब बेयर एक्ट क्या कहती है और किस प्रकार से उसमें क्या कंटेंट रहने चाहिए, उनको हम पढ़ लेते हैं। तो पहली बात यह जानना जरूरी है, ये जो अंतराभिवाची वाद है ये संबंधित है धारा 88 और आदेश 35 से। ठीक है, आदेश 35 से, जो कि आपको code of civil procedure में मिलेंगे, जो कि 1908 का है। ठीक, एक सामान्य सी बात, code of civil procedure 1908 का जो आपका CPC है उसी में ये आपको मिलेंगे। ठीक है, धारा 88 आदेश 35। अब धारा 88 क्या बात कहता है, इस बात को हम देख लेते हैं। धारा 88 क्या बात कह रहा है, अक्षरशः भी देखना जरूरी है, फिर अपने लिए क्या आवश्यक है उसको देखना भी आवश्यक है।
Where interpleader suit may be instituted, यानी कि अंतराभिवाची वाद कहाँ संस्थित किया जा सकेगा। कोई इन्होंने विशेष हेडलाइन में ये नहीं बताया कि हम डेफिनेशन दे रहे हैं, कहाँ शब्द लिख करके कहा है। जहाँ दो या अधिक व्यक्ति उसी ऋण, धनराशि या अन्य जंगम या स्थावर संपत्ति के बारे में एक दूसरे से प्रतिकूल दावा किसी ऐसे अन्य व्यक्ति से करते हैं जो प्रभारों या खर्चों से भिन्न किसी हित का उसमें दावा नहीं करता है और जो अधिकारवान दावेदार को उसे देने या परिदत्त करने के लिए तैयार है, वहाँ ऐसे अन्य व्यक्ति, ऐसा अन्य व्यक्ति समस्त ऐसे दावेदारों के विरुद्ध अंतराभिवाची वाद उस व्यक्ति के बारे में जिसे संदाय या परिदान किया जाएगा विनिश्चय अभिप्राप्त करने के लिए अपने लिए परित्राण अभिप्राप्त करने के प्रयोजन से संस्थित कर सकेगा। सामान्य सी बात, यानी इन्होंने कहा, इन्होंने कहा कोई ऋण है, धनराशि है, स्थावर या चल संपत्ति है, ठीक है, इन्होंने इन शब्दों का प्रयोग किया है, ऋण, धनराशि, जंगम या स्थावर संपत्ति, इनकी अदायगी यानी वापसी कोई करना चाहता है, ऋण, धनराशि, स्थावर या चल संपत्ति, इनकी अदायगी या वापसी कोई करना चाहता है, बस आप क्या करिए, परंतु उसके लिए एक से अधिक व्यक्ति, ठीक है, वह उसके लिए या वापस पाने के लिए, ठीक है, अपना अपना दावा करने लगते हैं या दावा करते हैं, ठीक है, दावा करते हैं। ये एक सामान्य बात हुई, ठीक। अब ये जो कोई व्यक्ति है, ठीक, इन दोनों बातों को पढ़कर निकलता क्या है कि किसे वापस किया जाए या किसका दावा माना जाए, यही प्रश्न है। किसे वापस किया जाए या किसका दावा माना जाए। तो अब इतना लंबा धारा लिखी हुई है, ठीक है, कि अधिकारवान दावेदार कौन होगा, चाहे वो धारा याद करिए या इन शब्दों में पढ़ भी लीजिए तो आपको याद हो जाएगा। यह बात आपको ध्यान रखना है, ठीक। अब क्या होगा, अब इसमें वादी प्रतिवादी आ जाएंगे, अब दावा करना पड़ेगा, ठीक है, और <clears throat> उसके लिए परिणाम क्या निकलेगा, वादी, ठीक है, प्रतिवादियों में किसका दावा मान्य है के लिए वाद लाता है, ठीक है, वाद लाता है। इसी को, इसी वाद को interpleader suit कहते हैं। चलिए, परिभाषा से इतनी बात हो गई। अब जरा हम देख लें order 35 क्या कहता है, आदेश 35 क्या कहता है, ताकि हमारे लिए आसान हो जाए। क्योंकि CPC में यदि आप जो आधार हैं, जो परिभाषाएं हैं, जो बातें हैं मुख्य धाराओं में, यदि आर्डर रूल से जोड़ ले जाते हैं, जोड़कर पढ़ ले जाते हैं, तो CPC आपके लिए बहुत ही आसान हो जाती है, ठीक। तो इन्होंने आदेश 35 अंतराभिवाची वाद में क्या कहा, यानी कि हमको फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ जानना प्राथमिकता नहीं है, बल्कि आदेश 35 क्या कह रहा है यह जानना आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए, ठीक है। ऑर्डर वन, ऑर्डर 35 का रूल 1 क्या कहता है, अंतराभिवाची वाद में वादपत्र, यानी कि कोई भी वादपत्र, वाद वादपत्रों के माध्यम से लाया जाता है, यह आप CPC ने पढ़ रखे हैं। वादपत्रों के लिए आवश्यक अन्य कथनों के अतिरिक्त, यानी कि वादपत्र में कई कथन होते हैं, नाम पता से संबंधित और जो भी चीज़ें हैं, उन आवश्यक बातों को लिखने के बाद जब आप अपना प्लंट तैयार करेंगे तो क्या बात ध्यान रखनी है। यह कथन होगा कि वादी प्रभारों या खर्चों के लिए दावा करने से भिन्न किसी हित का दावा विवाद की विषय वस्तु में नहीं करता है। प्रतिवादियों द्वारा पृथकता किए गए दावे कथित होंगे तथा यह भी कथन होगा कि वादी और प्रतिवादियों में से किसी भी प्रतिवादी के बीच कोई दुःसंधि नहीं है। बहुत सिंपल भाषा में कहा गया, कोई दुःसंधि नहीं है। अब इसका मतलब ये कि यहाँ जो वाद पत्र आएगा, ठीक है, तो यहाँ पहले क्या होगा, प्रारंभिक कथन होंगे जो सामान्य होते हैं, प्रारंभिक सामान्य कथन होते हैं वो कह देंगे। इसके बाद कौन-कौन से कथन यहाँ पर होंगे उनको ध्यान रखना है। क्या कि वादी को वाद खर्च दिलाया जाए, ठीक है, वादी को वाद खर्च, खर्च दिलाया जाए, ठीक। और इसके साथ कहना होगा, ठीक है, विषय वस्तु में जो वाद की विषय वस्तु है में वादी का कोई अन्य हित नहीं है। ये बात कहेगा कि भाई ये इस विषय वस्तु में मेरा कोई हित नहीं है, मैं तो इसके जो वास्तविक हकदार हैं उनको वापस करना चाह रहा हूँ, लेकिन वास्तविक हकदार में एक से अधिक दावेदार हो गए हैं, अब मैं क्या करूँ, बाकी मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन साहब ये डिसाइड करने के लिए कि किसका हित होगा उसको मैं दे दूं, जो मेरा खर्चा आ रहा है वो हमको प्लीज दिलाया जाए, कृपया दिलाया जाए, ये बात कहेंगे, ठीक है। और अलग अलग दावेदारों के क्या दावे हैं को कहेगा। कौन सा दावेदार किस आधार पर क्या दावा कर रहा है कि ये मेरा है, ये मेरा है, वो कहेगा, वो बताएगा। और उन्हीं दावों को हम लिखेंगे कि इनका ये दावा है, इनका ये दावा है, इस आधार पर ये कह रहे हैं कि मुझको दीजिए, इस आधार पर ये कह रहे हैं कि मुझको दीजिए। <clears throat> तो अब आप बताइए मैं किसको दूं, अंतराभिवाची वाद, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद अगली जो इंपॉर्टेंट बात है अगली, वो हो दूसरे रूल में कहा गया कि अगर जो विषय वस्तु है वो न्यायालय में जमा करने लायक है तो वादी कह दे साहब इसको आप संभाल लीजिए, जमा कर लीजिए, मुझको मुक्ति दे दीजिए मेरा खर्च दिला करके। अगर जमा करने लायक है तो जमा कर देगा। थर्ड रूल में कह रहे हैं जहां प्रतिवादी वादी पर वाद चला रहा है, अगर उसी विषय वस्तु से संबंधित प्रतिवादी का कोई दावा पहले से चल रहा है वादी के विरुद्ध, तो फिर यह दावा रोक दिया जाएगा कि भाई पहले से ही जब वो विषय वस्तु न्यायालय में किसी वाद में प्रश्नगत है तो नया वाद आप कोई भी प्रकार का नहीं ला सकते। तो बेसिक रूल है, पहले से ही जान रहे हैं, धारा दस से ही आप जान रहे हैं। अगली महत्वपूर्ण बात है रूल फोर में पहली सुनवाई। अब न्यायालय क्या करेगा, न्यायालय के सामने मामला पहुंच गया, न्यायालय क्या करेगा, तो न्यायालय के समक्ष वादी पहुंचा, वादी ने कहा कि साहब ये मेरा दावा है कि इन दोनों दावेदारों के बीच मैं इस विषय वस्तु को किसको सुपुर्द करूं, कृपया इसका निपटारा कर दीजिए, बाकी मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है, हमको बस खर्च दिला दीजिएगा। अब बात आई, न्यायालय ने सुना तो पहली सुनवाई के अवसर पर वो कहता है कि भाई चलिए अब इस विषय वस्तु से संबंधित आप उन्मोचित हो जाए, क्योंकि अगर कोई ऋण है तो हर रोज उसमें ब्याज बढ़ता रहता है। जैसे ही दावा सबमिट हुआ अब ब्याज वहीं रोक दिया गया, अब उन्मुक्त कर दिया गया, उसे डिस्चार्ज कर दिया गया, अब आपके ऊपर ब्याज व्याज नहीं बढ़ेगा, उन्मुक्त कर दिया जाता है। दूसरी बात दूसरी बात अगर न्यायालय को लगा कि वादी का काम यहीं तक था कि मेरे संज्ञान में लाए, तो वादी को वहां से उस वाद से खारिज कर, ठीक भाई अब आप घर जाइए, अब आप घर जाइए, आप मेरे संज्ञान में मामला ला दिए हैं, वादी को वहां से हटा देगा और प्रतिवादियों को ही वादी और प्रतिवादी बना देगा। लेकिन अगर उसे लगता है कि नहीं वादी का भी बने रहना जरूरी है तो वादी को बनाए रखेगा, अन्यथा अन्यथा वो क्या करेगा कि प्रतिवादियों को ही वादी प्रतिवादी बना देगा उनके उनके दावों के लिए और सुनेगा। अगर उसको उसी समय लगता है कि डिसाइड मैं कर सकता हूं, किसी का सही है, इसी का दावा सही है, तो डिसाइड कर देगा, अदरवाइज विवादक बिंदुओं की रचना करेगा और ट्रायल करेगा। ये रूल फोर में लिखा हुआ है, ठीक है। और फोर के सब रूल थर्ड के बी में लिखा है कि मूल वादी के बदले अतिरिक्त किसी दावेदार को वादी बना दिया जाएगा और वाद मामूली रीत से विचारण करने के लिए अग्रसर हो जाएगा। यानी कि मूल वादी को कहेगा भाई अब आप घर जाइए, उन्हीं प्रतिवादियों में से किसी को वादी बना देगा, अन्य को डिफेंडेंट बना देगा, तो यहाँ फिर प्लेंटिफ डिफेंडेंट के रूप में काम आगे बढ़ जाएगा। पहली ही सुनवाई पर उसको लगता है कि नहीं हम डिसाइड कर सकते हैं कि इसी का दावा बनता है तो उसको दे देंगे।
तो वादी उसको सुपुर्द कर दे, सब मुक्त हो जाएंगे। उन प्रतिवादियों में से फिर किसी को समस्या है तो अपना वाद लेकर के आए, प्रतिवादियों के बीच का डिसाइड होगा, वादी तो मुक्त हो जाएगा, वो तो देना भी चाह रहा है और फंसा हुआ है, किसको दे। अंतराभिवाची वाद आपका यही होता है। चाहे मेंस में लिखिए चाहे प्रीलिम्स में लिखिए, सरलतम भाषा में मैंने आपको बोल दिया। सीधा कॉन्सेप्ट को समझिए, कलम कभी नहीं रुकेगी। कॉन्सेप्ट नहीं समझ रहे हैं तो कलम कभी चलेगी भी नहीं। CPC है, लोगों को इंटरेस्टिंग नहीं लगता है, लेकिन बहुत इजी, बहुत इंटरेस्टिंग है। लेंदी थोड़ा है वो एक अलग बात है, ठीक है, लेकिन अगर सही ढंग से पढ़ा जाए तो CPC भी आपके लिए बहुत आसान ही लगेगा। ठीक, तो ये था आपका अंतराभिवाची वाद। पसंद आया हो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि धीरे-धीरे हमारी आपके सफ़र <coughs> ये बढ़ता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।